जमानत शब्द आपने जरूर सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि जमानत क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, कौन ले सकता है, कब ले सकता है और जमानत कितने समय में मिलती है। दोस्तों, प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कुछ न कुछ समस्याएं और घटनाएं होती रहती हैं। इसी के चलते जाने अनजाने में कई बार उससे अपराध भी हो जाता है और कई बार उसके विरोधी पार्टी द्वारा उसको मनगढ़ंत कहानी बनाकर, मिथ्या आरोप लगाकर झूठे मुकदमे में फंसा भी दिया जाता है। तो ऐसे में आइए हम जानते हैं कि जमानत आखिर है क्या। तो दोस्तों, जमानत को आप रिहाई से जोड़कर बिल्कुल भी ना देखें, क्योंकि जमानत एक प्रतिभू है, एक प्रॉपर्टी है, एक संपत्ति है। जब कोई जमानत न्यायालय से मंजूर होती है तो उस जमानत के बदले न्यायालय एक अमाउंट फिक्स करता है कि इतने अमाउंट की प्रॉपर्टी, इतने अमाउंट की जमानत मंजूर हुई है, तो उतनी प्रॉपर्टी का कोई डॉक्यूमेंट्स आप न्यायालय में सबमिट करते हैं, उतना प्रतिभू आप न्यायालय के विश्वास के लिए आप न्यायालय में सबमिट करते हैं कि जिस व्यक्ति की आप जमानत ले रहे हैं वह व्यक्ति यदि न्यायालय की कार्रवाई में आगे नहीं आएगा, भाग जाएगा, तो वह प्रतिभू जब्त हो जाएगा। तो दोस्तों, उस प्रतिभू को जमानत कहते हैं। बात करें कि जमानत कितने प्रकार की होती है, तो जमानत तीन प्रकार की होती है: अंतरिम जमानत, अग्रिम जमानत और परमानेंट जमानत। अंतरिम जमानत से अभिप्राय जब गिरफ्तारी से पहले ही कोई अग्रिम जमानत दाखिल करता है और उसके विरुद्ध जो भी एलिगेंस लगे होते हैं, जो भी आरोप लगे होते हैं, उनकी जांच होना अभी बाकी होता है। तो ऐसी स्थिति में अभियुक्त की तरफ से, मुलजिम की तरफ से जो मुलजिम का वकील होता है वह न्यायालय से प्रेयर करता है, जब तक जांच हो रही है तब तक हमें अंतरिम जमानत दे दी जाए। तो अंतरिम जमानत कुछ समय की मिल जाती है। यदि मुलजिम अंतरिम जमानत के बाद समय से न्यायालय की कार्रवाई में उपस्थित होता रहता है और उधर उसके विरुद्ध जो जांच हो रही होती है उस जांच में भी सहयोग करता रहता है, तो धीमे धीमे कुछ दिन तक यह अंतरिम जमानत बढ़ती रहती है और उसके बाद परमानेंट जमानत हो जाती है। अब हम बात करते हैं अग्रिम जमानत की। अग्रिम जमानत का मतलब होता है गिरफ्तारी से पहले ही जमानत, जिसको हम इंग्लिश में एंटीसिपेटरी bail भी कहते हैं। सीआरपीसी की धारा 438 के तहत सेशन न्यायालय और उच्च न्यायालय के समक्ष अग्रिम जमानत यानी कि एंटीसिपेटरी bail के लिए अप्लाई किया जा सकता है। परमानेंट bail जो धारा चार सौ उनतालीस सीआरपीसी के तहत उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, सेशन न्यायालय परमानेंट bail की एप्लीकेशन दी जाती है। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि जमानत क्या होती है, जमानत कितने प्रकार की होती है। अब हम बात करते हैं कि जमानत कौन ले सकता है। तो जाहिर सी बात है कि जिस व्यक्ति के विरुद्ध कोई मामला चल रहा होता है, मुलजिम होता है, उसी व्यक्ति को जमानत की आवश्यकता होती है। अगर हम बात करें कि जमानत कैसे मिलती है, प्रोसेस क्या होता है, तो अपनी बेगुनाही के साक्ष्य, सबूत व गवाहों के बयान के आधार पर अपने अधिवक्ता के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। साक्ष्य, सबूतों, गवाहों के बयान व वकील की दलीलों के आधार पर पत्रावली का अवलोकन करके माननीय न्यायालय को लगता है कि हाँ, bail अलाउ करने लायक है, तो फिर पत्रावली का अवलोकन करके माननीय न्यायालय bail अलाउ कर देता है, यानी कि जमानत मंजूर कर देते हैं। अगर हम बात करें कि कितने समय में जमानत मंजूर होती है, तो दोस्तों इसके लिए कोई भी समय फिक्स नहीं होता है, लेकिन गिरफ्तारी के 60 दिन के अंदर और गंभीर अपराधों में गिरफ्तारी के 90 डेज के अंदर यदि आपके विरुद्ध चार्जशीट यानी कि आरोप पत्र दाखिल होने में चूक होती है, तो फिर जो मुलजिम होता है उसको इसका फ़ायदा मिल जाता है और यह एक जमानत का ग्राउंड बन जाता है। तो आशा करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, या कानून से रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर कोई वीडियो पाना चाहते हैं तो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। विनम्रता के साथ धन्यवाद। मैं आपका मित्र प्रदीप गौड़ एडवोकेट, यूट्यूब चैनल Pradeep legal help.